पहले हम एक बार करेक्टरिस्टिक फंक्शन की definition revise कर लेते हैं। वैसे हम क्लास में ये डेफिनेशन कर चुके हैं। क्या है definition? E be a given set and A be any subset of E. अगर ए कोई सबसेट है ई का, then the characteristic function जिसे हम काई ए पढ़ेंगे of A is a real valued function. जो करेक्टरिस्टिक फंक्शन होगा वो एक रियल वैल्यूड फंक्शन है, डिफाइंड ऑन ई, ई पर डिफाइन हो रहा है बाय काई ए एक्स। अगर हम एक्स के उन पॉइंट्स की, ए के उन ई के उन पॉइंट्स की बात कर रहे हैं जो ए से बिलोंग करते हैं तो करेक्टरिस्टिक फंक्शन की वैल्यू वन आएगी, और वो पॉइंट ई के वो पॉइंट जो ए से बिलोंग नहीं करते उन पर ये वैल्यू जीरो देगा। एक करेक्टरिस्टिक फंक्शन वैल्यू या तो वन देता है या जीरो देता है। ठीक है, क्लियर। सिंपल फंक्शन की definition क्या होगी? एक सिंपल फंक्शन हम किसे कहेंगे? A function is said to be simple function if it assumes only a finite number of values, each of them being finite. एक सिंपल फंक्शन उस फंक्शन को कहते हैं जिसकी वैल्यू जो रेंज सेट आएगा वो फाइनाइट होगा और उस फाइनाइट सेट की हर वैल्यू भी फाइनाइट हो गई। प्रॉपर definition करते हैं। A function f from E to R is said to be simple function if there is a finite disjoint class E1, E2, En of measurable sets. हमें मेजरेबल सेट्स की एक क्लास मिल जाए सच that ये सारे डिसजॉइंट होंगे और सच that in सब की यूनियन E होगी and a finite set A1, A2, AN, ये हमारा रेंज सेट है of real number. Real number में क्या कुछ सबसेट है जो रेंज सेट है, जो फंक्शन एफ वैल्यू है, एफ फंक्शन है, जो सिंपल फंक्शन जिसे हम कहेंगे वो सिर्फ यही वैल्यू लेगा A one, A two, A N. अगर एक्स या ई वन से बिलोंग कर रहा है तो एफ एक्स ए वन होगा, अगर एक्स ई टू से बिलोंग कर रहा है तो एफ एक्स ए टू होगा, इस तरीके से। और ये ई के हर पॉइंट की वैल्यू दे देगा A one, A two, A N में से कुछ। आगे है let f be a simple function. अगर एफ कोई भी सिंपल फंक्शन है डिस्क्राइब्ड अबव, जो हमने अभी ऊपर बताया, इसकी सिंपल फंक्शन क्या होगा, जो रेंज की सिर्फ फाइनाइट वैल्यू को लेगा। Then we have f x को मैं क्या लिख सकती हूँ, एफ एक्स को लिख सकते हैं summation I one to n A I chi E I x, where chi E I is a characteristic function जो हमने अभी डिस्कस किया है for a measurable set E I. किसी भी मेजरेबल सेट ई आई के लिए करेक्टरिस्टिक फंक्शन को डिनोट कर रहा है।
हम सिंपल फंक्शन को ऐसे लिख सकते हैं, अभी मैंने बताया, इसको खोल के देखते हैं क्या होगा। एफ एक्स की एफ एक्स क्या होगा, summation I one to N A I chi E I X, यानी A one chi E one X plus A two chi E two X up to so on A N chi E N X. बच्चे देखो एक्स क्या है, एफ कहां से कहां तक डिफाइन है, एफ जो फंक्शन है वो ई टू आर है, यानी ई एक्स ई का कोई पॉइंट है, और E one E two E N क्या है, वो डिसज्वाइंट क्लासेस हैं, डिसज्वाइंट सबसेट्स हैं ई के। अगर डिसज्वाइंट सबसेट हैं तो एक्स एक बारी में या तो किसी ई वन में जाएगा या किसी ई टू में जाएगा या किसी ई एन में जाएगा, किसी एक ही आई में बिलोंग करेगा। मान लेते हैं हम एक बारी के लिए कि एक्स ई वन में बिलोंग कर रहा है, अगर काई, अगर एक्स ई वन में बिलोंग कर रहा है तो A one, A one chi E I X की chi E Y E I X की वैल्यू वन हो जाएगी और बाकी सारी पॉइंट्स पर वैल्यू जीरो हो जाएगी। बाकी सारे काई ई टू की वैल्यू जीरो, काई ई थ्री की value zero up to so on, तो एफ एक्स की वैल्यू ए वन हो जाएगी। मान लीजिए एक्स किसी ई टू में बिलोंग कर रहा है, ई टू में बिलोंग कर रहा है तो काई ई वन कितना हो जाएगा जीरो, और ए टू काई ई टू कितना हो जाएगा, काई ई टू कितना हो जाएगा वन, तो यहाँ पर वो ए टू वैल्यू दे देगा और बाकी सारे जीरो हो जाएंगे। ठीक है, तो ये एफ एक्स ए आई वही जो हमारा सिंपल फंक्शन की डेफिनेशन थी कि किसी एक फाइनाइट वैल्यू को लेगा, सेम चीज है। यानी कोई भी function f x is equal to A I को मैं काई के काई के फॉर्म में, कैनोनिकल फॉर्म में लिख सकती हूँ, उसे कैनोनिकल फॉर्म भी कहते हैं, summation I one to N A I chi E I X.